एक हफ्ते के विवाद और तेन दिन तक चले हंगामे के बाद सेंटिलियन हायर सेकेंडरी स्कूल फिर से अपने पुराने भवन में शुरू हो गया है हाला कि ये इतना असान नहीं था जब शिक्षक और कुछ चात्र सुबह स्कूल पहुंचे तो गेट पर मौझूद करमचारे ने उन्हें रोका है ये करमचारे स्कूल के भवर में चल रहा है निजी स्कूल के थे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितनात लगतार अवैत कबजेदारों माफियाओं के खिलाफ कारवाई कर रहे हैं इसके बावजूद लखनोव में ही अभी भी कुछ लोग संपत्ती को कबजा करने से बाज नहीं आ रहे हैं आरोपे की लखनोव में कैसरबाग इस्तित करीब 135 साल पुरा ने सेंटीनियल इंटर कॉलेज पर माफिया ने कबजा करके वहाँ पर मेथोडिस्ट चर्च स्कूल बना दिया वहीं गुरुवार को सेंटीनियल स्कूल से जुड़े सभी सरकारी शिक्षकों और छात्रों को बाहर निकाल दिया इससे नाराज होकर शिक्षकों ने कॉलेज के बाहरी बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया आज हंगामे और जद्दो जहत के बाद आखिरकार स्टुजेंट्स और टीचर्स को प्रवेश मिल गया डियम के आदेश के बावजू सेंटीनियल इंटर कॉलेज पर कबजा करने वाले निजी स्कूल के लोग शिक्षकों और स्टुजेंट्स को प्रवेश देने के लिए तयार नहीं थे अब सरों की मौझूद्गी में कड़ी बशक्त के बाद ही बच्चों को एंटरी दिलाई गई मौके पर मोर्चा समालने के लिए बेसिक शिक्षा अधिकारी जिला विद्द्याले रिक्षक से लेकर जिला अधिकारी तक पहुँचे जो सेंटीनियल हायर सेकंडरी स्कूल है उसको फिजिकल पजेशन उनकी अपनी बिल्डिंग पर किया गया है उसमें जो ये लोग हैं जिनोंने फ्रॉड तरीके से उस विद्द्याले में अपने एक और विद्द्द्याले की स्थापना करके उसकी माननेता ग्रहन की थी समय दिया गया है सेंटीनियल इंटर कॉलेज को लेकर बीते करीब आठ नौ महीने से विवाद चल रहा था गुरुबार को क्लास सडक पर लगी तब परश्वासन जागा और अधिकारियों की नींद तूटी जबकि स्कूल शिक्षिकों का कहना है कि ताजिश को लेकर आला अधिकारियों को पहले ही अफगत करा दिया गया था हाला कि एंट्री मिलने के बाद एक बार फिर से मामले की लीपा पोती शुरू हो गई है और सियासत भी सपात द्यक्ष अखलेश जादों ने इस मामले को लेकर योगी सरकार को घेरा अखलेश ने ट्वीट कर लिखा लखनों में सरकारी स्कूल पर हुए प्राइवेट स्कूल वाले की कबजे का ये सरकार कुछ करेगी या गुरु जन सडकों पर ही गुरुकुल चलाने पर बात दिहोंगे कहां है विश्व गुरु का दावा करने वाले स्कूल शिक्षिकों का कहना है कि साजिश को लेकर आलादिकारियों को पहले ही अफगत करा दिया गया था अब बड़ा सवाल ये भी है कि बिना विभागी ये लोगों की मिली भगत के आखर कैसे सरकारी स्कूल के परिसर में निजी स्कूल की मानिता बेसिक शुक्षा विभाग ने दे दी बेर रिपोर्ट जी मीडिया